सबसे बड़ी सीख एक साधू था वा रोज घाट के किनारे चिलाया करता था जो चाहोगे सो पाओगी बहुसते लोग वहां से गुजरते थे पर कोई भी उसकी बाद पर ध्यान नहीं देता था और सब उसे आगल्स आदमे समझते थे एक दिन एक युवक्त वहां से गुजरा और उसने साधू की आवास थे जो चाहोगे सो पाओगी तो क्या आप मुझे को वो दे सकते हैं जो मैं चाहता है। सादू उसकी बात सुनकर बोला हाँ बेटा तुन जो कुछ भी चाहते हो मैं उसे जरूर दूंगा बस तुम्हें मेरी बात माननी होगी लेकिन पहले यह बताओ तुम्हें आखिर चाहिए क्या। युवब बोला मेरी एक ही इच्चा है मैं हीरो का बहुत बड़ा ब्यापारी बनना चाहता हूँ। सादू बोला कोई बात ने मैं तुम्हें एक हीरे और एक मोती देता हूँ उससे तुम जितना भी हीरा मोती बनाना चाहोगी बना पाओगी। और ऐसा कहते हुए सादू ने अपना हाथ आदमी की हधेली पर रखते हुए कहा। पूत्र मैं तुम्हें दुनिया का सबसे अनमोल हीरा दे रहा हूँ। लोग इसे समय पहते हैं। इसे तेजी से अपने मुठी में पकड़ लो और कभी इसे मत गवाना। तुम इससे जितना चाहो उतना हीरे बना सकते हैं। ये वह कभी सोची रहा था कि सादू ने उसके दूसरी हथेली पकड़ते हुए कहा। पूत्र इसे पकड़ो या दुनिया का सबसे कीमती मोती है। लोग इसे धैरे काते हैं। जब कभी समय देने के बावजूद परिलाम ना मिले। इस कीमती मोती को धारण कर लेना। जब रखना जिसके पास या मोती है वह दुनिया में कुछ भी प्राप कर सकता है। उस युवक ने ऐसा ही सोच की। वह कभी भी अपनी समय को इधर धर नहीं गवाया। और हमेशा धर से काम लेगा। उसने एक बहुत बड़े हीरे के बेपारी के इहां काम शुरू किया। और अपने मेहनत और इमंदारी के बल पर एक दिन खुद भी हीरों का बड़ा बेपारी दा। कहानी की सीथ दोस्तों समय और धर वह दो हीरे मोती हैं जिसके बल पर हम बड़े से बड़े लच्छ राप कर सकते हैं। अता जरूरी है कि हम अपने कीमती समय को बरबाद ना करें और अपनी मंजिल तब पहुजने के लिए धर से काम लेगा। कहानी आपको कैसी लेगा। कॉमेंट्स करके जोब बताएगे। कहानी पसंद रायती है। लाइक, सेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यूडियो पूरा देखने के लिए धर्निवाद।